तो हेलो गाइस, एपिसोड की स्टार्टिंग में हम एक्टर को देखते हैं जो इधर उधर चक्कर लगा रहा होता है और सोच रहा होता है कि क्या यंगर ही ड्रॉप ऑफ वाटर है, क्या यंगर ही ड्रॉप ऑफ वाटर है, मगर कैसे? अगर यंगर ही ड्रॉप ऑफ वाटर है उसे तो अभी तक बहुत ही ज़्यादा बुढ़ी हो गया होना चाहिए, मगर वो तो अभी बच्ची है और उसकी स्किन भी बहुत ही ज़्यादा मुलायम है, हाय वो कितनी प्यारी है। तो फिर किम कहता है कि हमने यहाँ पर तुम्हें यंगर के बारे में सोचने के लिए नहीं बुलाया, हमने तुम्हें ये सोचने के लिए बुलाया है कि यंगर नियान को कहाँ पर लेके गई है, वो जगह बताओ हमें। तो फिर एक्टर कहता है कि हाँ लग क्या पता मुझे। तो किम कहता है कि हाँ हाँ जल्दी बताओ जल्दी बताओ। तो फिर एक्टर कहता है कि ज़रूर यंगर के पास खुद को खूबसूरत करने वाली कोई शक्ति होगी, जिस पर मिस कहती है कि ये पागल हो गया, इसको छोड़ दो। और फिर सीन शिफ्ट होता है, मास्टर वैन को देखते हैं जो कहता है कि बुड्ढे में अभी भी बहुत ही ज़्यादा ताकत है, मुझे तो लगा वो कमज़ोर हो गया होगा, लेकिन उसने एक साथ ही हम दोनों के अटैक को बड़ी आसानी से रोक लिया। तो फिर गंजा कहता है कि परेशान होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, मेरे पास इन सब प्रॉब्लम का एक और सोल्यूशन है। और कहता है अब तो नियान भी गायब हो गया है, अब देखता हूँ वोजोंग सोसाइटी को कौन बचाता है। और फिर सीन शिफ्ट होता है, हम यंगर और नियान को देखते हैं जो एक बोट में बैठकर कहीं जा रहे होते हैं। तो फिर नियान कहता है कि लिटिल सिस्टर मैं आपके साथ कुछ करना चाहता हूँ, जिस पर यंगर कहती है कि क्या? तो नियान कहता है कि मैं तुम्हारे साथ मुंह में मुंह डालकर किस करना चाहता हूँ। तो ये बात सुनकर यंगर को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो उसको पकड़कर बहुत ही दूर फेंक देती है। तो फिर नियान एक जगह जाकर गिरता है तो वहाँ के लोग इसे देखकर बहुत ही ज़्यादा हैरान हो जाते हैं कि ये कहाँ से टपक आया। तो तभी यंगर भी वहाँ पर आ जाती है तो सब लोग ये देखकर बहुत ही ज़्यादा हैरान होते हैं और वो कहते हैं कि ओल्ड आंटी आ गई, ओल्ड आंटी आ गई। और वो सब कहते हैं कि आंटी आप इतने सालों से कहाँ थी और क्यों नहीं आई यहाँ पर। और फिर हम एक बुढ़े मास्टर को देखते हैं जो आकर कहता है कि क्यों शोर डाला हुआ है, मगर वो जब आंटी को देखता है तो वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है और वो कहता है कि आंटी आप साठ सालों से कहाँ थी, हमने आपका बहुत ही ज़्यादा इंतज़ार किया। फिर बुढ़ा मास्टर कहता है कि आंटी ये आपके साथ कौन है, क्या इसका दिमाग घुमा हुआ है? तो यंगर कहती है कि हाँ। तो मास्टर हंसने लग जाता है और कहता है कि कोई बात नहीं। और फिर यंगर नियान की तरफ देखकर कहती है कि ये मेरा बहुत ही अच्छा दोस्त है। और फिर रात के सीन में हम यंगर को देखते हैं जो इन सब लोगों को बता रही होती है कि इन साठ सालों में मेरे साथ क्या क्या हुआ। और वो कहती है आप लोग ठीक तो है ना, क्या आप लोगों को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? तो फिर बुड्ढा मास्टर कहता है कि नहीं नहीं आंटी हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आपने जो भी हमारे लिए किया है आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और फिर यंगर कहते हैं कि अभी बहुत ही ज़्यादा रात होगी, आप सब लोगों को सोने के लिए जाना चाहिए। और तभी यंगर बुड्ढे मास्टर से पूछती है कि क्या ये बेड आपका है? तो फिर बुड्ढा मास्टर कहता है कि नहीं नहीं ये बेड हमने तो आपके ही पैसों से ख़रीदा था ताकि जब भी आप वापस आएँ तो आप इस बेड पर लेट कर आराम कर सकें। और फिर नेक्स्ट सीन में हम बुड्ढे मास्टर को देखते हैं जो अपने बेड पर सोने के लिए जा रहा होता है और तभी उसका बेड चेंज हो जाता है और वो कहता है कि ये बेड कहाँ से आ गया, और कहता है कि आंटी भी ना। और फिर मॉर्निंग में हम नियान को देखते हैं जो बाहर कुत्ते के भौंकने की आवाज़ से उठ जाता है और तभी वो अपने ऊपर यंगर को देखता है और वो कहता है कि तुम ये सब कैसे कर सकती हो, जिस पर यंगर कहती है कि तुम भी ये सब कर सकते हो, क्या तुम सीखना चाहोगे? तो फिर नियान कहता है कि हाँ बिल्कुल मैं सीखना चाहूँगा। और फिर सीन शिफ्ट होता है, हम नियान को देखते हैं जो कहता है कि नहीं नहीं मुझे माफ़ कर दो, मुझे नहीं सीखना, मेरी ज़ुबान टूट गई, मेरे मुंह से निकल गया, मुझे छोड़ दो। और फिर यंगर कहती है कि चुप, हम दोनों ही इस दुनिया से नहीं हैं, तो इस दुनिया को तुम एक ड्रीम समझो, जैसे तुम अपने ड्रीम में कुछ भी कर सकते हो वैसे ही तुम इस दुनिया में भी कुछ भी कर सकते हो।
तो फिर नियान कहता है कि मैं कुछ भी कर सकता हूँ, जिस पर यंगर कहती है कि हाँ तुम कुछ भी कर सकते हो, जा कुछ भी कर। और फिर हम नियान को देखते हैं जो यंगर को छोड़ देता है और ज़मीन पर उल्टा होने की प्रैक्टिस करता है, मगर वो नीचे गिरने वाला होता है तो यंगर उसे पकड़ लेती है।
तो
यंगर कहते हैं कि तुम्हें बस ऐसे फील करना है जैसे तुम ज़मीन पर चल रहे हो। और फिर हम नियान को देखते हैं जो इमेजिन करता है कि जैसे वो ज़मीन पर चल रहा है और वो उल्टा खड़ा हो जाता है और वो बहुत ही ज़्यादा खुश होता है। और फिर नेक्स्ट सीन में हम यंगर और नियान को एक और ब्यूटीफुल जगह पर देखते हैं, जहाँ पर यंगर कहते हैं कि क्या तुम्हें ये जगह पसंद आई, जिस पर नियान कहता है कि हाँ बहुत ही ज़्यादा।
और
फिर यंगर कहते हैं कि अब तुम यहाँ पर कुछ भी कर सकते हो। तो फिर नियान कहता है कि क्या कुछ भी, क्या करना है? तो यंगर कहते हैं कि क्या तुम्हें कुछ भी नहीं याद? तो फिर नियान कहता है कि मुझे बस इतना ही याद है कि मैं किसी लड़की को ढूंढ रहा था जिसकी टांगों पर रेड मार्क था। तो यंगर कहती है कि क्या तुम्हें वो मिली? तो फिर नियान कहता है कि पता नहीं।
और
फिर यंगर कहते हैं कि क्या तुम मेरे साथ यहाँ पर रहना चाहोगे पूरी ज़िंदगी के लिए? मैं तुम्हें बहुत ही ज़्यादा खुश रखूँगी। तो फिर नियान सोच में पड़ जाता है और इनका रोमांस वाला सीन ऑन हो जाता है। अब इनके लिए फिर राइट बस बस इतना ही कॉपीराइट आ जानी आप लोगों को तो पता ही है मेरी दुख भरी कहानी का। और फिर हम नियान को देखते हैं जो कहता है कि तुम्हारे शोल्डर पर काकरोच है और वो उससे डरने लग जाता है और डर के भाग जाता है। तो फिर यंगर कहती है कि ये काकरोच, और फिर वो नियान को कहती है कि अगर तुमने मेरे साथ यहाँ पर रहने का प्रॉमिस ना किया तो मैं ये काकरोच को तुम्हारे मुंह के अंदर डाल दूंगी। तो फिर नियान कहता है कि मैं प्रॉमिस करता हूँ मैं यहीं पर रहूंगा, बहुत ही अच्छी हैं, बहुत ही प्यारी हैं, बहुत ही स्वीट है। और फिर सीन शिफ्ट होता है, हम दुआन को देखते हैं जो मिस जूई को कहता है कि हमें खबर मिली है कि नाइफ एक्स गैंग वाले हम पर दोबारा हमला करने वाले हैं। तो मिस जूई कहती है कि अगर उन्होंने हम पर अटैक किया तो हम भी चुप नहीं बैठेंगे, हम भी उन पर दोबारा हमला करेंगे। तो फिर किन कहता है कि मिस हम कद्दू का क्या करेंगे, अगर वो उनके साथ फाइट में हुआ तो फिर तो हम कभी भी ये फाइट नहीं जीत सकते, और आपको तो पता ही है कि नियान भी अब हमारे साथ नहीं है। तो फिर मिस जूई कहते हैं कि कद्दू की टेंशन ना लो, उसकी भी एक कमज़ोरी है, वो जल्दी ही किसी की बातों में आ जाता है, हमें उसे बस अपनी बातों में लगाना होगा। और फिर सीन शिफ्ट होता है, हम एक्टर को देखते हैं जो चर्च में शराब पीकर सोया होता है और वो यही कह रहा होता है कि यंगर मैं तुमसे प्यार करता हूँ, यंगर मैं तुमसे प्यार करता हूँ। तो तभी हम चर्च मास्टर को देखते हैं जो उसके ऊपर कंबल दे देता है। तो तभी वहाँ पर मिस जूई भी आ जाती है, जिसे देखकर चर्च मास्टर डर जाता है और कहता है कि तुमने तो मुझे डरा ही दिया था। तो फिर मिस जूई कहते हैं कि इसकी कंडीशन अभी कैसी है। तो चर्च मास्टर कहता है कि ऐसा लगता है कि ये किसी के प्यार में पड़ गया है जिसकी वजह से इसकी ऐसी हालत हो गई है। तो फिर मिस जूई कहती है कि मैं जल्दी से किसी को बुलाकर इसको यहाँ से ले जाती हूँ। तो चर्च मास्टर कहता है कि नहीं नहीं, इसको यहीं पर ही रहने दो, thirty thousand prayer God bless you my child. तो फिर चर्च मास्टर कहता है कि मेरे बेटे तुम यहाँ पर क्या करने आई हो। तो फिर मिस जूई कहती है कि इस दफ़ा मैं आपसे लड़ाई नहीं करने आई, बल्कि मैं आपसे एक फेवर मांगने आई हूँ। और फिर सीन शिफ्ट होता है, मिस्टर फ्लू को देखते हैं जो अभी भी यंगर की पिक्चर को देख रहा होता है और तभी कुआन उसे बताती है knife X gang and Warzone society के दरमियान दोबारा फाइट होने वाली है।
के
तो फिर मिस्टर फ्लू कहते हैं कि मुझे इस बात से कोई भी फर्क नहीं पड़ता, तुम मुझे ये बताओ कि तुम्हें नियान का पता चला या नहीं। तो फिर कुआन कहती है कि नहीं। और तभी हम एक छोटी लड़की को देखते हैं जिसने मिस्टर फ्लू को गले लगाया होता है और तभी कुआन ये देखकर बहुत ही ज़्यादा हैरान हो जाती है। और तभी हम वहाँ पर एक और लड़की को देखते हैं जो आकर कहती है कि तुम लोग अपना काम ठीक से ही नहीं करते, तो फिर तुम लोगों को नियान का कहाँ से पता चलेगा। तो फिर मिस्टर फ्लू कुआन को कहते हैं कि तुम अब यहाँ से जाओ, मैं इस मामले को अब खुद ही देख लूँगा।
और फिर मिस्टर फ्लून दोनों लड़कियों को कहते हैं कि तुम्हें पता है ना मैंने तुम्हें यहाँ पर किस काम के लिए बुलाया है, जिस पर वो दोनों लड़कियाँ कहते हैं कि हाँ हमें पता है, हमें नियान को ढूंढना है। और तभी सीन शिफ्ट होता है, हम उस विलेज का सीन देखते हैं जहाँ पर नियान और यंगर की शादी चल रही होती है। और फिर हम बुढ़े मास्टर को देखते हैं जो यंगर को शादी का कार्ड ला कर देता है। तो यंगर कहती है कि इसकी क्या ज़रूरत थी, तो बुढ़ा मास्टर कहता है मुझे ये जानकर बहुत ही ज़्यादा खुशी होगी कि जब तुम दोनों के बच्चे होंगे तो वो भी आगे से म्यूटेंट ही पैदा होंगे। सो गाइस अब आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि एक्समैन मूवी में जितने भी हीरो थे वो सब यंगर के ही बच्चे हैं। और फिर हम यंगर को देखते हैं जो नियान के कान में जाके कहते हैं कि नियान आओ अब हमें रूम में चलना होगा। भाई लोग समझ रही हो ना, समझ रही हो। और फिर वो जब जा रहे होते हैं तभी नियान का पैर आग से टकरा जाता है, जिससे बहुत ही ज़्यादा शोले बाहर निकलते हैं और तभी एक शोला यंगर की टांग पर भी टच हो जाता है। और फिर हम उन दोनों को रूम में देखते हैं जहाँ पर यंगर अपनी टांग पर बने आग के शोले के निशान को देख रही होती है और वो कहती है कि क्या नियान इसी निशान को ढूंढ रहा है और कहीं मैं ही तो वो लड़की नहीं जिसे नियान ढूंढ रहा है। सो गाइस आज का हमारा ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है। अगर तुम लोग चाहते हो कि मैं इसका नेक्स्ट एपिसोड जल्दी जल्दी अपलोड कर दूँ तो उसके लिए तुम लोगों को मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और कुछ भी नहीं। Okay bye bye tata to do.
Desvíes la mirada, quédate cerca de mí.